एक बार किसी ने परमाणु बम के जनक अल्बर्ट आइंस्टीन से पूछा, तीसरा विश्व युद्ध कब होगा? आइंस्टीन ने कहा, तीसरा विश्व युद्ध कब होगा यह तो मैं नहीं जानता, लेकिन अगर तीसरा विश्व युद्ध परमाणु आयुधों से लड़ा गया तो मानव सभ्यता समूल नष्ट हो जाएगी। इसके बाद चौथा विश्व युद्ध निश्चित ही लाठियों और पत्थरों से लड़ा जाएगा। आइंस्टीन का यह कथन परमाणु युद्ध की महाविभीषिका पर अत्यंत सटीक टिप्पणी और संपूर्ण मानवता के लिए एक गंभीर चेतावनी है, क्योंकि जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर एक छोटे से परमाणु आयुध का तांडव विश्व देख चुका है। वर्तमान में मात्र अमेरिका के पास परमाणु आयुधों का इतना बड़ा जखीरा है जिससे इस पृथ्वी जैसी पचास पृथ्वी का विनाश हो सकता है। वर्तमान परमाणु युद्ध का मतलब वह युद्ध नहीं है जिन्हें दुनिया ने अब तक देखा है। पिछले युद्धों में एक पक्ष जीता है और दूसरा पक्ष हारा है, लेकिन अगर अब हम परमाणु युद्ध हुआ तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि न हारने वाला बचेगा और न ही जीतने वाला। जब दोनों पक्षों का अस्तित्व मिट जाएगा तो ऐसे युद्ध का लाभ किसको मिलेगा और हानि किसको होगी। पृथ्वी पर पशु पक्षी, पेड़ पौधे और जीव जंतु कुछ भी नहीं बचेंगे। अतएव आज विश्व के प्रत्येक व्यक्ति का परमाणु आयुधों के भय से चिंतित होना लाजमी है। भारत प्रारंभ से ही शांति और अहिंसा का पुजारी रहा है। ऐसे में वह विश्व शांति के लिए उठाए गए किसी भी कदम का स्वागत करता है, बशर्ते कि यह शांति प्रयास खत्म न हो। उन्नीस सौ चौवन में सर्वप्रथम भारत ने परमाणु अप्रसार के बारे में विश्व मंच पर अपनी आवाज़ उठाई थी और उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा में सीटीबीटी अर्थात व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि का सह प्रस्तावक देश बना। सीटीबीटी का प्रारूप तैयार करने के लिए सन उन्नीस सौ छियानवे में तदर्थ समिति गठित की गई। इस समिति के अध्यक्ष नीदरलैंड के जैप रामेकर थे। उन्होंने जून उन्नीस सौ छियानवे में सीटीबीटी के प्रावधानों को अंतिम रूप दिया। ये प्रावधान भारत के हित में नहीं थे, फलतः भारत ने संयुक्त राष्ट्र की आम सभा में सीटीबीटी के प्रस्तावों का प्रबल विरोध किया। भारत का मानना है कि सीटीबीटी का वर्तमान स्वरूप अंतर्राष्ट्रीय कानून के विपरीत है। इससे परमाणु निशस्त्रीकरण का संपूर्ण उद्देश्य पूरा नहीं होता, क्योंकि सीटीबीटी में परमाणु संपन्न राष्ट्रों के पास जो अतुल परमाणु आयुध है उनके विनाश के लिए कोई प्रस्ताव नहीं है। द्वितीय, सीटीबीटी परमाणु परीक्षण के परंपरागत तरीकों पर रोक लगाती है। अत्यंत विकसित राष्ट्र परमाणु परीक्षण पर चुप्पी साधे हुए हैं। इसका सीधा लाभ कुछ परमाणु संपन्न राष्ट्रों को मिलेगा। आज विश्व दो स्तरों में विभाजित है, प्रथम विकसित देश और द्वितीय विकासशील देश। विकसित देश अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन परमाणु संपन्न राष्ट्र हैं। विकासशील देश परमाणु शक्ति प्राप्त करने की दहलीज पर है। भारत इस दहलीज पर दस्तक देता हुआ एक प्रमुख राष्ट्र है। इस कारण यह सीटीबीटी से काफ़ी प्रभावित है। सीटीबीटी का स्वरूप विकासशील देशों को परमाणु संपन्न बनाने से रोकता है, लेकिन परमाणु संपन्न राष्ट्रों पर रोक लगाने में असफल है। इस संधि से परमाणु संपन्न राष्ट्र दिनों दिन शक्तिशाली होते जाएंगे और विकासशील देश कमजोर पड़ते जाएंगे।
विश्व के शांति संतुलन में निरंतर अंतर बढ़ता चला जाएगा और एक खास देश की दादागिरी बनी रहेगी। परोक्षतः वर्तमान सीटीबीटी का यही उद्देश्य सामने आया है। भारत चाहता है कि सीटीबीटी के वर्तमान स्वरूप में परिवर्तन लाया जाए, जिससे परमाणु संपन्न राष्ट्र निर्धारित समय सीमा के अंदर अपने परमाणु आयुधों को नष्ट करे और भविष्य में किसी भी प्रकार का परमाणु परीक्षण न करे। तभी सीटीबीटी का मूल उद्देश्य अर्थात पूर्ण परमाणु निशस्त्रीकरण प्राप्त हो सकेगा। लेकिन विश्व के कुछ विकसित राष्ट्रों को यह सुधार प्रस्ताव नामंजूर है। वे भारत पर चारों ओर से दबाव डाल रहे हैं। ग्यारह एवं तेरह मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को भारत ने पांच सफल परमाणु परीक्षण किए थे। ऐसे में विकसित राष्ट्रों द्वारा भारत के विरुद्ध लगाए विभिन्न प्रकार के प्रतिबंध इसी भावना के संकेत हैं। यह प्रसन्नता की बात है कि इन पांच सफल परमाणु परीक्षणों के उपरांत भारत को भी परंपरागत तरीकों से अर्थात थल, जल एवं जमीन के अंदर परमाणु परीक्षण करने की आवश्यकता नहीं रह गई है। संक्षेप में, जब तक सीटीबीटी से प्राप्त हितों पर कुठाराघात होता रहेगा, तब तक भारत का इस संधि पर हस्ताक्षर करना उचित नहीं होगा। धन्यवाद। जय।